Hello guys, welcome to the class. तो कैसे हैं आप सब? अ, पिछली क्लास में हम करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ रहे थे, इसमें भी हम करंट इलेक्ट्रिसिटी ही पढ़ेंगे। <laughs> तो भाई आज एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है, कैपेसिटर में भी हमने एक बार पढ़ लिया उसको थोड़ा सा, तो, अ, इस टॉपिक को ध्यान से पढ़ेंगे। इस चैप्टर में भी है, पिछले चैप्टर में भी था, अगले चैप्टर में भी होगा, ठीक है। ये है अपना Krichoffs Law, क्रिचॉफ का लॉ। जैसे न्यूटन्स लॉ है ना, पूरा प्लस वन न्यूटन्स लॉ चलते रहते हैं, तो प्लस टू में ऐसा ही मान लो Krichoffs Law चलता ही रहेगा, ये तो आता ही रहेगा, ठीक है। तो क्रिचॉफ लॉ में पहला लॉ अपना है, हेलो हेलो नहीं है, पहला लॉ है current law, Krichoffs law. And इसमें पहला लॉ है करंट लॉ और जंक्शन लॉ भी बोलते हैं इसको, ठीक है। एंड इसको हमने एक बार देख भी लिया है पहले भी एक बार, ठीक है। तो पहले हमने नोडल एनालिसिस में इसको देखा है। तो ये बड़ा सिंपल है। यहाँ पे अगर अपने पास कोई जंक्शन है, कोई भी जंक्शन है, यहाँ से I one current आ रहा है, आई टू यहाँ से जा रहा है, I three यहाँ से जा रहा है, तो हम क्या बोलेंगे कि जंक्शन पे नेट चार्ज स्टोर होगा ही नहीं, जीरो चार्ज स्टोर होगा। तो जितना करंट आया इस जंक्शन पे उतना ही चला जाएगा। तो आया कितना I one, गया कितना I two plus I three, simple बात है। अच्छा, इसमें जैसे हमने सवाल भी किए थे पहले, कई बार ऐसा हो जाता है कि भाई, अ, अपने को ना डायरेक्शन क्लियर नहीं होती कि कहाँ से करंट आ रहा है, कहाँ से करंट जा रहा है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, उसमें सारे करंट्स को ऐसा मान लेते हैं कि आ ही रहे हैं। जैसे इसमें I one, I two, I three हमने सोचा कि आ ही रहे हैं, तो जंक्शन पे नेट चार्ज स्टोर जीरो होगा, ठीक है। तो जितने भी करंट आ रहे हैं उनका सम ही तो है जो करंट इस जंक्शन पे आ रहा है, तो वो कितना हो जाएगा I one plus I two plus I three, and कितना करंट आना चाहिए जंक्शन पे, जीरो आना चाहिए, ऐसे लिख सकते हैं। या फिर कई बार ऐसा हो सकता है कि तीनों करंट ऐसे एग्जिट करते हुए हम दिखा सकते हैं, I one, I two, I three exit कर रहे हैं सारे के सारे। तो फिर भी हम सेम ही बात लिख सकते हैं जो पहले लिखी कि तीनों करंट का सम जीरो ही होगा, सिंपल बात है। तो ये है अपना जंक्शन लॉ या करंट लॉ, ठीक है। अगला लॉ, अगला लॉ है बहुत इंपॉर्टेंट, वोल्टेज लॉ। अ, इसी से हम सवाल करेंगे ज्यादातर, मतलब करंट लॉ को अपने को यूज करना पड़ता है पहले, पहले अपने को एक सर्किट में ना करंट को डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है, करंट को डिस्ट्रीब्यूट हर एक रजिस्टर में कितना करंट जा रहा है, ये डिस्ट्रीब्यूशन इस मेथड से होगा। एंड उसके बाद जो इक्वेशंस बनेंगी वो बनेंगी वोल्टेज लॉ से, वोल्टेज लॉ, ठीक है। ये भी बहुत सिंपल सी चीज़ है, वैसे बहुत मुश्किल नहीं है। इसको ना सिंपल से देखेंगे तो ऐसा सोच, ऐसा लगेगा कि हमने ही बनाया है, किरचॉफ ने तो क्या ही बनाया है। तो देखना ध्यान से क्या हो रहा है। सबसे पहले ये बात किसी भी लूप के लिए वैलिड है, वैलिड फॉर एनी लूप।
देखो भाई, valid for any loop. Loop का मतलब होता क्या है? लूप का मतलब होता है एक ऐसा पाथ जो एक पॉइंट से शुरू होके उसी पॉइंट पर वापस आ जाए, उसी को लूप कहते हैं। तो देखो क्या हो रहा है कि अगर अपने पास एक ऐसा सर्किट हो, इस टाइप का एक सर्किट है लेट से अपने पास। अब इस सर्किट के अंदर इसको कंप्लीटली हम सर्किट बोल देंगे, कंप्लीट को क्या बोल देंगे अपन? सर्किट। और इस सर्किट के अंदर लूप कितने बन सकते हैं, मतलब ऐसे रास्ते जो उसी पॉइंट से शुरू होके उसी पॉइंट पर वापस आ जाएं, ऐसे रास्ते कितने बन सकते हैं। जैसे यहां से शुरू करो, ऐसे घूमते जाओ, ऐसे घूम के, ऐसे मस्त घूम घाम के यहीं पे आ गए, एक लूप तो हो गई है। दूसरी लूप इस पॉइंट से शुरू करो, यहां से वॉक करना शुरू किया, ऐसे घूम के इसी पॉइंट पे वापस आ गए, ए, ऐसे ऐसे, तो एक लूप ये बन गई, दूसरी लूप ये बन गई, एक और लूप बन सकती है। इस पॉइंट से शुरू होके ऐसे ऐसे घूमते घूमते out outside outside outside, ठीक है, रिंग रोड पे, दिल्ली रिंग रोड पे घूम के आ गए, ठीक है। तो ये लूप कितनी बन गई? तीन लूप बन गई। तो इसके अंदर सर्किट तो एक ही है और लूप्स कितनी है? तीन। तो जो वोल्टेज लॉ है वो हर एक लूप के लिए वैलिड है, हर एक लूप के लिए वैलिड है, हर एक लूप में हम एक बार वोल्टेज लॉ लगा सकते हैं। तो वोल्टेज लॉ देखो भाई, लेट्स से अपने पास एक लूप है, उसमें एक वोल्टेज बैटरी ले लेते हैं और एक रेजिस्टेंस आर वन, एक रेजिस्टेंस आर टू। अब इसमें कैपेसिटर भी हो सकता है, किसी भी लूप में कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, कोई भी इंस्ट्रूमेंट हो सकता है, बट अपन कैपेसिटर को कुछ देर बाद पढ़ेंगे, मींस रेजिस्टेंस कैपेसिटर एक साथ आएंगे सर्किट में, उनको हम बाद में पढ़ेंगे, पहले इसको देखते हैं। अब इसके बैटरी के across potential difference let say V है, रजिस्टर के अक्रॉस, इस रजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है? I इंटू आर होता है, आई इंटू आर होता है, तो इसको we are one ऐसे लिख देता हूं मैं, ठीक है। इसके across potential difference V R two ऐसे लिख देते हैं। अब यहाँ पे अपने को ना ये भी देखना पड़ता है कि पोटेंशियल डिफरेंस तो है, बट हाई पोटेंशियल कौन सा है और लो पोटेंशियल कौन सा है, हाई कौन सा लो कौन सा, ठीक है। तो इसका ये हाई ये लो, इसका तो सिंपल ही है। अब इसमें ना करंट मैं ऐसे मान लेता हूं कि ऐसे करंट चल रहा है कुछ, और इसमें भी ऐसे ही है, ऐसे उल्टा हो सकता है, बट इसमें ऐसे जा रहा हो और इसमें ऐसे जा रहा हो, माइट बी पॉसिबल, मतलब किसी भी लूप में करंट उल्टा चल सकता है। मतलब इसमें यहाँ पे देखो एक बार, यहाँ पे देखो करंट अगर देखें तो करंट ऐसे इसमें जाएगा, ऐसे इसमें जाएगा, है ना, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से निकलेगा, इसमें ऐसे जाएगा और इसमें ऐसे जाएगा। तो अगर इस लूप में घूमेंगे तो इसमें तो करंट की डायरेक्शन में ही चल रहे हैं, और इसमें आए तो उल्टा हो गया, ठीक है। तो उल्टा भी हो सकता है, बट एक बार हम सेम ही मान लेते हैं। तो करंट आगे चल रहा है तो ये हाई पोटेंशियल, ये लो पोटेंशियल, इसमें आगे चल रहा है तो ये हाई पोटेंशियल, ये लो पोटेंशियल। यहां तक क्लियर। आगे देखो, अब इस पॉइंट का पोटेंशियल एक बार वी ए अज्यूम कर लेते हैं अपन, वी ए अज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। अब क्या करते जाओ, इस लूप के अंदर ऐसे वॉक करके आओ और हर एक पॉइंट का पोटेंशियल लिखने की कोशिश करो, हर एक पॉइंट का पोटेंशियल लिखने की कोशिश करो। तो इस पॉइंट का तो वी ए हो गया भाई, अब यहां पे आए, इसका वी ए ही होगा, इसका कितना होगा, इस पॉइंट का पोटेंशियल वी ए ही होगा भाई, इसका वी ए से कुछ कम होगा या ज्यादा होगा, ये हम पहले कर चुके हैं। प्लस से माइनस, मतलब इस पॉइंट का पोटेंशियल ज्यादा, इस पॉइंट का कम, तो इस पॉइंट का अगर पोटेंशियल लिखना चाहें तो क्या बनेगा, वी ए माइनस कम हो जाएगा कितने से, V R two, V A minus V R two कम हो गया। फिर आगे आए हम, आगे आए तो इस पॉइंट का पोटेंशियल सेम ही यही, क्योंकि बीच में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है। देख लो कैसे, अगर कोई एक वायर है उसमें करंट जीरो चल रहा है, ओ सॉरी करंट तो चल रहा है बट उसकी रेजिस्टेंस जीरो है, तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, I into R, R zero हो गया, जीरो हो गया, मतलब ये यहां से यहां तक जो वायर है उसमें पोटेंशियल का डिफरेंस नहीं आएगा, नहीं आएगा तो इस पॉइंट का और इस पॉइंट का पोटेंशियल सेम ही होगा, तो इसका भी यही होगा। फिर इसका लिखो, इसका अगर लिखें हम तो फिर देखो ये प्लस से माइनस गए हम, प्लस से माइनस है ना, फिर से कम हुआ, कम हुआ तो कितना हो जाएगा, V A minus V R two तो पहले ही हो चुका है, अब कितना और हो जाएगा, माइनस वी आर वन हो जाएगा। हम्म, फिर आगे आए, इस पॉइंट का पोटेंशियल फिर से सेम ही, बिल्कुल सेम, क्योंकि बीच में रेजिस्टेंस नहीं है। फिर देखना यहां से यहां पे अलग चीज आई है, यहां पे माइनस से प्लस जंप कर रहे हैं हम, माइनस से प्लस, पोटेंशियल बढ़ रहा है। तो इस पॉइंट का पोटेंशियल फिर से अगर लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे, मतलब इस पॉइंट से ज्यादा, कितना ज्यादा, वी ज्यादा, तो इस पॉइंट का कितना है, इस पॉइंट का था अपना पिछले इस पॉइंट का, सॉरी इसका कितना था, V A minus V R two minus V R one, और इसका जाए तो प्लस we, plus we आ गया यहां तक। अब इस पॉइंट का नाम क्या है, ए है, इस पॉइंट का पोटेंशियल कितना है, वी ए है, तो इस पॉइंट का पोटेंशियल तो कितना है, वी ए है, इसको क्या करो, वी ए के इक्वल पुट कर दो, वी ए के इक्वल पुट कर दिया हमने, जैसे हमने पुट किया वी ए वी ए कट गया, ठीक है। तो कुछ कुछ इक्वेशन आ गई अपने पास, देखो कैसी इक्वेशन आ गई, minus V R two minus V R one plus V is equal to zero.
ठीक है, जो अभी आउटपुट आया ना वही किरचॉफ लॉ है, ध्यान से देख लो, यही है किरचॉफ लॉ। तो अब यहाँ पे देखो भाई, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना था, वी, ये वी रहा। इसके अक्रॉस कितना था, वी आर वन, ये रहा वी आर वन. इसके अक्रॉस कितना था, वी आर टू, है ना। तो क्या किया हमने, सबके पोटेंशियल डिफरेंसेस को ऐड किया, तीन ही चीज थी, तीनों के पोटेंशियल डिफरेंस को ऐड किया और क्या, क्या पुट कर दिया उसको, जीरो के इक्वल पुट कर दिया। बट यहाँ पे साइन का थोड़ा सा पंगा है, अपने को देखना पड़ेगा, साइन देखना पड़ेगा। साइन कैसे लगाए हैं हमने, आ, देखो अभी तो जैसे लगाए हैं वैसे लगाए हैं, इसके अंदर तो ये तो हम पहले ही सीख चुके हैं। अब अपने को ना डायरेक्ट ये इक्वेशन लिखनी है, हर बार ऐसा अप्लाई नहीं करेंगे हम। आ, मतलब ये नोडल एनालिसिस में जो हमने किया उसी से ये इक्वेशन बनी है और यही किरचॉफ लॉ है। तो हम हर बार ऐसा नहीं करेंगे, किरचॉफ लॉ में सिंपल सी हम बात याद रखेंगे, एक बात याद रखेंगे, उसी से काम हो जाएगा। तो देखना, हमने वॉक की, इस लूप में जो वॉक की हमने वो ऐसे ऐसे की, ऐसे ऐसे, हम्म, ऐसे ऐसे लूप में वॉक की, तो ये पहला रजिस्टर आया वी आर टू, इसका पोटेंशियल डिफरेंस था वी आर टू। हमने इस पे साइन कौन सा लगाया, नेगेटिव। नेगेटिव साइन कब है इसका, बाद में जो साइन दिख रहा है, है ना, रेजिस्टेंस के जो बाद में साइन दिख रहा है वो लगा दिया। फिर हम इस रेजिस्टेंस पे आए, इसका पोटेंशियल डिफरेंस है V R one, V R one तो लिखा और साइन क्या लगाया हमने, नेगेटिव। नेगेटिव मतलब फिर से जो बाद में साइन दिख रहा है, है ना, चलते ऐसे आ रहे हैं, जो बाद में साइन दिख रहा है। इसमें बैटरी में ऐसे चलते आए, पहले तो माइनस दिखा फिर प्लस दिखा, और यहां पे क्या लगा, प्लस दिखा है। तो हमने कौन से साइन लगाए हैं, जो बाद में साइन दिख रहा है हमने वो साइन लगाए हैं, जो बाद वाला है, सेकंड नंबर वाला। हर एक, हर एक जो भी ऑब्जेक्ट होगा उसके दो पोटेंशियल होंगे, एक प्लस एक माइनस या एक माइनस एक प्लस। जो बाद में दिख रहा है वो साइन हमने लगा दिया और इक्वल टू जीरो पुट कर दिया। बट एक और चीज हो सकती है, ये इक्वेशन जो है, ये इक्वेशन जो है ये इक्वल टू जीरो है, तो हम इसको माइनस वन से तो मल्टीप्लाई कर ही सकते हैं। अगर इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दें, मल्टीप्लाइड बाय माइनस वन, तो क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा सब कुछ। V R two plus V R one minus V is equal to zero. Equation में चेंज है क्या कुछ? कुछ चेंज नहीं है, क्योंकि माइनस वन से मल्टीप्लाई हम कर सकते हैं क्योंकि इक्वल टू जीरो है। तो इसमें तो हमने क्या किया, ठीक है, वी टुक सेकेंड साइन, जो दूसरा साइन था, तब भी अपना किरचॉफ लॉ वैलिड है। इस इक्वेशन में क्या किया, वी टुक फर्स्ट साइन, इसमें हमने फर्स्ट साइन उठाया है और ये भी इक्वेशन ठीक है। तो हम कोई भी साइन उठा सकते हैं, बट बात ध्यान क्या रखनी है, एक इंस्ट्रूमेंट का अगर पहला साइन उठा लिया तो बाकी सब का भी पहला उठाना पड़ेगा, और एक इंस्ट्रूमेंट का अगर दूसरा साइन उठा लिया तो सबका ही दूसरा उठाना पड़ेगा, ठीक है। और सबका पोटेंशियल डिफरेंस लिख के हम क्या कर देंगे, इक्वल टू जीरो पुट कर देंगे। अब देखो मैं ज़्यादातर फर्स्ट साइन उठाता हूँ, बट जो हमने पिछली क्लास में किया है नोडल एनालिसिस टाइप में, या हम जब पोटेंशियल ऐसे लिखते हैं ना, एक लाइन में ऐसे चलते चलते पोटेंशियल लिखते जाते हैं, तो उसमें ना दूसरा साइन अगर उठाएँ तो सही लिखा जाता है, उसके अंदर हम पहला साइन उठाएँगे तो वो चीज़ गलत हो जाएगी। है, एक लाइन है, एक लाइन है जैसे, ठीक है, देखो देखो देख लो एक बार ये वाली चीज़, इसमें आ, जैसे करंट ऐसे चल रहा है तो ये प्लस माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस। इस पॉइंट का पोटेंशियल लेट से वी ए है, इस पॉइंट का पोटेंशियल अपने को लिखना है, इसका potential difference I R, I R one, इसका I R to और इसका वी। तो इस पॉइंट का लिखना है तो क्या करेंगे हम, इसका वी ए, ठीक है, फिर इसका हम नेगेटिव साइन उठाएँगे माइनस I R one, इसका अगला उठाएँगे माइनस we, इसका अगला उठाएँगे माइनस I R to, और हम कहाँ पहुँच गए, बी पॉइंट पे, वी बी। तो जब हम ऐसे एक लाइन में जब पोटेंशियल डिफरेंस लिखते हैं, मतलब पोटेंशियल अगर लिखना पड़ जाए अपने को, ए का दे रखा है बी का लिखना पड़ जाए या पोटेंशियल डिफरेंस लिखना पड़ जाए, तो हम दूसरा साइन उठाते हैं, दूसरे वाला है। और इसमें किरचॉफ लॉ में हम पहला भी उठा सकते हैं, दूसरा भी उठा सकते हैं, बट इस केस में we can टुक टेक, ठीक है, we can take only second sign. तो अगर हम किरचॉफ लॉ में भी सेकंड साइन को ही यूज करें तो सही रहेगा, we can take only second sign इस केस में, बट किरचॉफ लॉ में हम दोनों साइन उठा सकते हैं, ठीक है। सो जस्ट नोट it. आगे चलते हैं किरचॉफ लॉ पे, आगे बात करते हैं थोड़ी सी। देखो भाई, हम इसमें थोड़ी सी एक बार बातें भी लिख देते हैं, ठीक है, एक ही बात है बस। किरचॉफ वोल्टेज लॉ क्या है, वोल्टेज लॉ है क्या, उसको अगर लिखना पड़ जाए तो in a loop sum of all the potential differences, all the potential differences must be zero, must be zero. Uh, either take first sign, first sign और सेकंड साइन, ठीक है। ये बात क्या है, ये बात, ये बात लिखने की नहीं है, पेपर में ऐसा नहीं लिखेंगे, ठीक है, पेपर में यहीं तक लिखेंगे, पेपर में यहीं तक लिखेंगे। अगर सीबीएसई में आ जाए, ये बात किस लिए है, ये बात अप्लाई करने के लिए है। या तो पहला साइन उठाओ, either take first sign for all instruments, सभी इंस्ट्रूमेंट्स के लिए, और take second sign for all instruments. ये अपना किरचॉफ वोल्टेज लॉ बन गया बस, बहुत ही सिंपल चीज़ है, सिंपल सा याद रहेगा। तो अब इस पे हम कुछ क्वेश्चंस ट्राई कर सकते हैं। अब अपन एक आधा क्वेश्चन ट्राई करते हैं। अपने पास जो अपना Parallel और series combination था, एक बार उसको ही सॉल्व करके देखते हैं। उसमें हमने बहुत कम बातें लिखी थी। अभी Parallel में हमने रेजिस्टेंस लिखी थी, नेट रेजिस्टेंस, series में भी नेट रेजिस्टेंस ही लिखी थी। आ, अगर दो रेजिस्टेंस Parallel में हो तो उनका क्या सेम होगा, क्या उनमें करंट सेम होगा या पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा, या दो series में हो तो क्या सेम होगा, पोटेंशियल डिफरेंस या करंट, कुछ ये बातें देखते हैं अभी। तो पहले हम देखते हैं Parallel combination. चलो series उठाते हैं, series सिंपल होता है थोड़ा सा। Series combination, हैंडराइटिंग अच्छी आ नहीं रही है। Series combination, अपने पास लेट से एक बैटरी है, दो रेजिस्टेंस है, R one R two, R one R two. अब वी वोल्ट की बैटरी है, इसमें अपने को क्या क्या निकालना पड़ सकता है। सबसे पहले current in circuit, find current, ठीक है, find potential difference across, across both resistors या रेजिस्टेंसेस। दो चीजें अपने को फाइंड करनी है और इससे जो चीजें निकल के आएंगी वो बड़ी काम की होंगी। तो देखो भाई, पहले हम क्या करेंगे, किरचॉफ करंट लॉ अप्लाई करेंगे, हर जगह करंट लिखेंगे, उसके बाद हम वोल्टेज लॉ अप्लाई करेंगे। अब इस सर्किट के अंदर, एक ही सर्किट के अंदर, मतलब सर्किट के अंदर लूप एक ही है, है ना। सर्किट को तो सर्किट तो हम पूरी जो भी सर्किट है उसको सर्किट बोलते हैं, बट लूप क्या है इसमें, लूप भी एक ही है, एक ही सर्किट है उसमें एक ही लूप है। तो इसके अंदर देखो सवाल कैसे करने हैं, सारे के सवाल, सारे सवाल करने कैसे हैं। सबसे पहले बैटरी का positive terminal, negative terminal, battery का साइन लगा दो। बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से करंट फ्लो कराओ, लेट से करंट चल गया आई, I current चल गया। अब यहाँ पे, यहाँ पे आई ही चलता रहेगा, इस रेजिस्टेंस के थ्रू I current ही पास करेगा, अगले के थ्रू भी I current ही पास करेगा और यहाँ पे I current ही वापस आ जाएगा। ये भी रूल है कि बैटरी से जितना करंट निकलता है उतना ही करंट वापस भी आता है। आगे देखो भाई, अब करंट लॉ अपना अप्लाई हो गया, यहाँ पे जंक्शन लॉ अप्लाई करना ही नहीं पड़ा क्योंकि जंक्शन थे ही नहीं। अगला अपने को अप्लाई करना है वोल्टेज लॉ। अब वोल्टेज लॉ में क्या करना है, sum of all potential differences must be zero, और अपने को साइन भी उठाने हैं, या तो पहला या दूसरा, सबके लिए सेम ही। तो अभी साइन लगाने हैं, मेन क्या है, साइन लगाने हैं। साइन कैसे लगते हैं, साइन लगाने का बड़ा सिंपल फंडा है, बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल हमेशा पॉजिटिव एंड नेगेटिव नेगेटिव, बड़े वाला पॉजिटिव, छोटे वाला हमेशा नेगेटिव। रेजिस्टेंस के अंदर, रेजिस्टेंस के अंदर अगर करंट ऐसे चल रहा है तो हम बोलेंगे कि current always flow from high potential to low potential. तो हाई पोटेंशियल ये होना चाहिए और लो ये होना चाहिए।
रेजिस्टेंस में सिंपल फंडा का, का, कैसे पता लगेगा अपने को? करंट से पता लगेगा। मतलब अगर बाई चांस करंट इस तरफ चल रहा होता तो ये हाई पोटेंशियल होता, ये लो पोटेंशियल होता। तो दूसरा काम क्या है अपना? साइन लगाना। साइन लगाते हैं। बैटरी का तो हम पहले ही लगा चुके हैं, रेजिस्टेंस में लगाते हैं। I current ऐसे चल रहा है तो हाई पोटेंशियल लो पोटेंशियल, इसमें भी आगे ही चल रहा है, ये हाई पोटेंशियल ये लो पोटेंशियल, साइन भी लगा दिए। अब अप्लाई कर दो वोल्टेज लो, अब अप्लाई कर देते हैं वोल्टेज लो। वोल्टेज लो क्या है? Sum of all potential difference. तो कोई एक पॉइंट पकड़ लेना हमेशा अपने को, उस पॉइंट से शुरू करना, उसी पॉइंट पे वापस आना, तो जितने भी इंस्ट्रूमेंट होंगे सारे के सारे कवर हो जाएंगे उसमें। तो इस पॉइंट से हमने शुरू किया, सबसे पहले ये रेजिस्टेंस आया। इस रेजिस्टेंस का कौन सा साइन उठाना है? कोई भी साइन उठा लो, ठीक है। आ, मैं इसमें उठाता हूं हमेशा पहला ही साइन, ठीक है, और जब अपने को वोल्टेज लिखनी होती है तो दूसरा उठाते हैं। तो देख लेना तुम, तुम्हारी मर्जी है, कुछ भी करो, पर मैं पहले पहला ही साइन उठाता हूं इसमें। तो प्लस आएगा पहले, और करंट कितना है इसमें? अच्छा लिखना क्या है? पोटेंशियल डिफरेंस लिखना है। हाँ, तो इसका रेजिस्टेंस अगर आर है तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना बनेगा? I R. इसका भी आर है तो इसका भी पोटेंशियल डिफरेंस I R ही बनेगा। रजिस्टर के across potential difference I R, तो इसका potential difference I R one, इसका I R to. तो अब साइन लिखो, पहले आया प्लस I R one, दूसरा इंस्ट्रूमेंट are to है, इसका भी साइन प्लस दिख रहा है पहले I R to, फिर बैटरी आई, बैटरी का माइनस दिख रहा है, minus V is equal to zero. तो अब देखो I R one plus R two is equal to V, so I is equal to V over R one plus R two. Current आ गया, करंट आ गया अपना। अच्छा, अब ये जो करंट है वो दोनों रेजिस्टेंस में सेम ही है, दोनों रेजिस्टेंस में करंट सेम ही है। तो यहाँ पे हम एक बात लिखेंगे, चलो बाद में लिखते हैं। अब दूसरी देखो पोटेंशियल डिफरेंस क्या कह रहा है ये, potential difference across both resistor, दोनों के अक्रॉस लिखना पड़ेगा अपने को पोटेंशियल डिफरेंस। तो पोटेंशियल डिफरेंस है क्या? यही तो है, इसमें are to तो गिवन ही होगा और आई निकाल तो लिया अभी। तो potential difference across R one क्या बनेगा? I into R one. I कितना है? V over R one plus R two into R one, क्या बन गया? We are one. तो यहां पे देखो भाई, ये तो करंट है, V over R one plus R two into resistor R. तो पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो रेजिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है, मतलब V one directly proportional to R one आ रहा है। देखो इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि रेजिस्टेंस अगर एक 10 ओम का रेजिस्टेंस लगाओ और series में 5 ओम का लगाओ, ठीक है, तो इसके across potential difference let's say V ten है, इसके अक्रॉस है वी फाइव, ठीक है, तो V ten by V five जो होगा वो टेन बाय फाइव होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, मतलब टू is to one.
तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस उससे डबल ही होगा, क्योंकि करंट सेम हो गया, ठीक है, करंट सेम हो गया तो पोटेंशियल डिफरेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आएगा, ठीक है। तो सेम ही वी आर टू भी लिख सकते हैं अपन, क्या बनेगा, V over R one plus R two into R two. मतलब ये जो फॉर्मूले से ना, ये अपने को याद से हो गए हैं, इनको डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं हम कई बार। मतलब सवाल ऐसे दिखते हैं अपने को कि पोटेंशियल डिफरेंस लिखना, तो हम ऐसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है, बट ऐसे जरूरी नहीं है याद रखो, काम ऐसे भी चल जाएगा बिना याद रखे। तो देखो भाई, करंट तो दोनों रेजिस्टेंस में सेम आया और पोटेंशियल डिफरेंस अलग-अलग आया है। करंट सेम आया है, पोटेंशियल डिफरेंस अलग-अलग आया है, ठीक है। तो बस यही बात है अब लिखने की कि भाई in series combination current is same, current is same, दूसरा potential difference is directly proportional to, directly proportional to resistance. Resistance के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है पोटेंशियल डिफरेंस। यहां तक बात क्लियर है। अच्छा, एक और बात यहां से अपनी आ जाएगी, अगर दो रेजिस्टेंस series में होते हैं तो आर नेट क्या होता है? आर नेट अपना होता है R one plus R two. यहां से आ गया है वो, देखो ध्यान से कैसे आया वो। देखो आर नेट का क्या मतलब है, आर नेट का एक बार मतलब देख लेते हैं, क्योंकि बहुत बार ये चीज आती रहेगी, मतलब आर नेट या सी नेट जैसी चीज आती रही थी। तो आर नेट का क्या मतलब है कि ये रेजिस्टेंस मान लो हमने एक डब्बे में बंद कर दिए और अपने को पता ही नहीं है कि रेजिस्टेंस एक है या दो है या कितने हैं, तो हम क्या बोलेंगे कि एक ही है मान लो, मतलब इस डब्बे की रेजिस्टेंस को हम क्या बोलेंगे कि एक ही रेजिस्टेंस है, इस डब्बे को एक रेजिस्टेंस बोल देंगे। तो अपने को ये कैसे दिखेगा, अपने को कुछ ऐसे दिखेगा, वी वोल्टेज एंड रेजिस्टेंस का एक ही डब्बा बन गया, अभी एक ही ब्लॉक बन गया, इसकी रेजिस्टेंस को हम आर नेट बोल देंगे, आर नेट। अब अगर मैं बोलूं कि करंट लिखो तो ये तो ओम लॉ से ही हो जाएगा, क्योंकि एक ही रेजिस्टेंस है, एक ही वोल्टेज है। तो इसमें जो करंट बनेगा, करंट क्या बनेगा, V over I, V over R net बनेगा, सिंपल। और इसमें करंट क्या बना है, V over R one plus R two, दिख रहा है V over R one plus R two. तो क्या दिख रहा है यहां से भाई, R one plus R two की जगह क्या आ गया, आर नेट आ गया। So R net is equal to R one plus R two, simple बात। तो यही हमने सॉल्व किया था, मतलब ये हमने याद किया था पहले, अब हमने इसको प्रूव भी कर दिया। सो जस्ट नोट, आगे चलते हैं। सो नेक्स्ट वी हैव, क्या ही होगा, मतलब Parallel ही होगा, series हो गया तो Parallel combination है। अ, तो Parallel combination को एक बार ड्रॉ करते हैं। लेट से वी वोल्ट की बैटरी है, अ, दो रेजिस्टेंस लगे हैं, एक आर वन रेजिस्टेंस, एक आर टू रेजिस्टेंस।
R two resistance, V volt की बैटरी है। अब अपने को वही लिखना है, फाइंड करंट, करंट निकालना है, ठीक है, इन ऑल रेजिस्टेंसेस दो ही हैं, बट, अ, मतलब मजे से कुछ भी लिखो रेजिस्टेंस। अब तुम देख तो सकते नहीं, बोल तो सकते नहीं, तो मैं तो कुछ भी बोल लूँगा। दूसरा पोटेंशियल डिफरेंस लिखना है, find potential difference across both, and इसमें आर नेट भी निकाल लेंगे हम, जैसे उसमें निकाला था, आर नेट भी निकालना है। पहले हमने इसको रट्टा मार लिया था, अब इसको प्रूव भी कर लेंगे। तो देखो भाई, अ, सेम किरचॉफ लॉ अप्लाई करना है। किरचॉफ लॉ अप्लाई करने के लिए सबसे पहले बैटरी को देखो, बैटरी एक ही है, एक से ज़्यादा भी हो सकती है, उसको हम आगे पढ़ेंगे। अ, बैटरी एक ही है, ये पॉजिटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव। बैटरी से अपना करंट निकला आई, कितना आई, आई चला चला चला, ये तो जंक्शन आ गया। जंक्शन पे तो करंट बढ़ सकता है, आधा उस तरफ जा सकता है, आधा उस तरफ, मतलब आधा ही क्यों जाएगा, अपने को क्या पता कितना जाएगा, कहीं कम कहीं ज़्यादा जा सकता है। अगर रेजिस्टेंस बिल्कुल सेम होते तो फिर तो इक्वल जाता है ना। एक बाप अपने माँ अपने बच्चों से अगर इक्वल प्यार करेगा तो इक्वल पैसे देगा, इक्वल टॉफी खाएंगे, वो एक साथ दांत खराब होंगे, डेंटिस्ट के पास भी एक साथ ही जाएंगे। बट ऐसा नहीं है, है ना। एक थोड़ा ज़्यादा लालची, एक कम लालची हो तो ज़्यादा लालची को ज़्यादा दे सकता है या थप्पड़ ही मार दे, पता नहीं। तो देखो अपना क्या है कि करंट अलग-अलग जाएगा, ये पता लग गया। अब इसमें देखो क्या करेंगे हम, इसमें लेट से I one current है, इसमें आई टू करंट है, ऐसा अज्यूम हमने कर लिया। I one I two, and यहाँ पे जंक्शन लो साथ साथ ही अप्लाई कर दो। क्या है भाई कि इस जंक्शन पे I current आया है and I one plus I two चला गया है। और एक और बात है काम की, हम हर बार ऐसे I one I to नहीं लिखते। जब हम सवाल सॉल्व कर रहे होते हैं तो हम ऐसे नहीं लिखते, क्योंकि इससे ना वेरिएबल देखो कितने वेरिएबल हो गए, एक दो तीन वेरिएबल हो गए। तीन अगर वेरिएबल हो गए तो तीन इक्वेशन बनेंगी। तो हम क्या करते हैं ज्यादातर, आई टू की वैल्यू क्या बनी देखो, I one minus I, oh sorry I minus I one बनेगी, ठीक है। तो जैसे इस जंक्शन पे I current आया, इस तरफ I one चला गया, तो इस तरफ कितना बचा, कितना बचा, आई माइनस I one बचा, ठीक है। इसी को आई टू भी बोल सकते हैं। तो अगर हम ये लिखते हैं तो वेरिएबल कम बनते हैं, तो ज़्यादातर ये लिखते हैं, बट अभी ऐसे लिखो तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी सवाल सॉल्व हो जाएगा। अब I one current यहाँ से चला, अपना साइन भी साथ साथ ही लगा दो, क्योंकि रेजिस्टेंस का पोटेंशियल डिफरेंस जो लिखना है वो तो करंट पे डिपेंड करता है। Current always flow from high potential to low potential. So high potential ये है, लो पोटेंशियल ये है। करंट आगे की तरफ भाग गया, कितना, I one ही। ऊपर करंट आगे जा रहा है, ये हाई पोटेंशियल, ये लो पोटेंशियल, आगे भाग गया कितना, आई टू, इस जंक्शन पे आगे। इस जंक्शन पे कितना करंट आ रहा है, I one plus I two incoming current है, तो आउटगोइंग भी कितना होगा, सेम ही होगा, और सेम ही है कितना, I one plus I two का सम आई है, तो यहाँ पे कितना करंट चला गया, आई, जो क्या है I one plus I two.
और बैटरी में I current ही वापस आ गया। तो जब हमने करंट ड्रॉ कर दिया हर जगह, और एक बात ध्यान रखना, बैटरी से जितना करंट फ्लो किया है उतना ही बैटरी में आ रहा अगर है तो मतलब हम सही जा रहे हैं। वैसे गलत तो हो ही सकता है, मतलब थोड़ा बहुत, बट ये, ये अपने आंसर चेक करने के लिए है कि हम सही जा रहे हैं। उतना ही करंट अगर वापस आ गया तो करंट लॉ सही है। अब दूसरा अपने को वोल्टेज लॉ अप्लाई करना है। वोल्टेज लॉ अप्लाई करने के लिए सर्किट तो एक ही है, लूप कितनी है? लूप तीन हो सकती हैं, एक, दो एंड तीन, तीन लूप हो सकती हैं। वेरिएबल कितने हैं? वेरिएबल अपने पास करंट के वेरिएबल, अ, अगर हम इसको सोचें तो दो ही हैं, एक आई एक I one, क्योंकि आई टू को तो हम उनमें रिप्रेजेंट कर ही सकते हैं, बट वैसे तीन भी दिख रहे हैं। अगर हम तीन, तीन वेरिएबल बोलते हैं तो एक इक्वेशन तो पहले ही है, हम्म, एक इक्वेशन तो पहले ही है, तो इक्वेशन कितनी और चाहिए? दो और चाहिए। तो काम की बात क्या है, अगर अपने को लूप तीन दिख रही है तो अपने को सिर्फ दो ही लूप में किरचॉफ लॉ लगाना पड़ेगा, काम उसी से हो जाएगा, काम उसी से हो जाएगा। तो जितनी लूप है इक्वेशन उससे एक कम बनेगी, उन्हीं में काम हो जाएगा। तो अब हम क्या कर सकते हैं, मैं तो एक ये लूप उठाऊंगा और एक ये बड़ी लूप उठाऊंगा, एक नीचे वाली एक ऊपर वाली। अ, इनसे ना डायरेक्ट आंसर आएगा इसलिए मैं ये उठा रहा हूँ। अ, मेरे को तो पता है डायरेक्ट आएगा इसलिए उठा रहा हूँ, तुम्हें अगर नहीं भी पता तो कोई भी उठाओ, आंसर तो आ ही जाएगा। अब देखो, अ, इस लूप के अंदर, पहले इस लूप के अंदर नीचे वाले लूप के अंदर चलते हैं। एक पॉइंट मार्क कर दो, एक पॉइंट ये मार्क कर दिया हमने, अ, ए पॉइंट, इसके अंदर ये बी पॉइंट मार्क कर लो, ठीक है। इसमें हम ए पॉइंट से चलेंगे, ए पॉइंट से हम चले तो पहले अपने को क्या लिखना है, पहले यहाँ पे आए, ऐसे चलते आए, यहाँ आए, क्या साइन दिखा, प्लस साइन दिखा। पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा इसका, current is I one, resistance R one, फिर minus V is equal to zero, तो I one की वैल्यू क्या आ गई, V over R one, I one direct आ गया, सिंपल। दूसरा यहां से चलो, ठीक है, ओ सॉरी ए से ही चलते हैं, मतलब बी ऐसे ही मार्क कर दिया मैंने, ए से ही चलो ऊपर घूम के आओ, ए से ही चले ऊपर घूम के आए तो पहले क्या दिखा, I R to दिखा, मतलब are to दिखा, बट लिखना क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस, तो I two R two, current कितना आई टू are to, फिर क्या दिखा, minus V equal to zero, तो I two is equal to V over R two, current आ गया अपना, दोनों करंट आ गए, I one I to आ गए, एंड I क्या है, I one plus I two, मतलब V over R one plus V over R two. I को ऐसे लिखो फिर V common one over R one plus one over R two, ये आ गया करंट अपना। ये करंट कौन सा है, बैटरी के थ्रू जो करंट है, ये करंट है बैटरी के थ्रू, करंट थ्रू बैटरी।
तो अब सवाल देखो क्या क्या था। सवाल में अपने को करंट लिखने थे पहले, तो अपने को पहले करंट लिखने थे। आ, करंट क्या बन गए, दोनों आगे V over R one, V over R two. अब करंट जो है वो रेजिस्टेंस का ओपो उल्टा है, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो इसके अंदर जो करंट है वो वोल्ट रेजिस्टेंस का इनवर्सली प्रोपोर्शनल आया है, मतलब जिसका रेजिस्टेंस कम उसमें करंट ज़्यादा, जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा उसमें रजिस्ट उसमें करंट कम। हम्म, तो इसको आप एक बार और अच्छे से भी एक्सप्लेन कर लेंगे। आ, अब मैं एक बार लिखना चाहता हूं potential difference. Potential difference across R one क्या होगा? I one into R one, I one into R one, I one क्या है, V over R one into R one, क्या आ गया, वी आ गया। Potential difference across R two, I two R two, oh sorry पूरा ही लिखते हैं, आई कितना है, आई टू कितना है, V over R two into resistance R two, cut गया कट गया, क्या आ गया, वी आ गया। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या आ गया, सेम आ गया। और हम वैसे दिख भी रहा है अपने को, बैटरी के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा, अब इस पॉइंट का ए है पोटेंशियल, इसका भी ए होगा, इसका भी है, इसका भी बी होगा। अब इसका ए, इसका भी ए, इसका बी, इसका भी बी, तो ये दो पॉइंट्स, ये दो पॉइंट्स एक जैसे हैं बिल्कुल, ये दो एक जैसे, ये दो एक जैसे, तो पोटेंशियल डिफरेंस तो सेम ही होना चाहिए और करंट अलग-अलग होगा, ठीक है। तो क्या दिख रहा है अपने को यहाँ पे कि भाई potential difference across both, across resistances, resistances is same and current, and current, current is inversely proportional, उल्टा है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या, रेजिस्टेंस, प्रोपोर्शनल टू रेजिस्टेंस, जितना रेजिस्टेंस है उसका उल्टा करंट है। अ, अब एक बार आर नेट भी लिख देते हैं। आर नेट क्या का क्या मतलब है, फिर से आर नेट का मतलब अपने पास क्या होगा कि भाई अपने को पता ही नहीं लग रहा कि रेजिस्टेंस एक लगा है, दो लगे हैं, तो ये पूरा का पूरा एक डब्बा दिख फील कर रहे हैं हम, इसको एक डब्बा फील कर रहे हैं, अपने को नहीं पता इसके अंदर क्या लगा हुआ है। तो अगर ऐसा एक डब्बा अपने पास होता जिसका रेजिस्टेंस क्या लिखेंगे हम, आर नेट मानेंगे अभी, और we voltage होती तो करंट क्या आता, we by are net आता, और यहां करंट क्या आया है ये, तो इसको करंट को इक्वल पुट कर दो, V over one over R one plus one over R two, तो वी से we cut गया, क्या आएगा one by R net is equal to one by R one plus one by R two.
बात सिंपल। इसके अंदर एक चीज और अपने को याद रखने की है, बहुत अच्छी चीज है, उसको देखो ध्यान से, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा मिटा देता हूं, ये लिख लिया होगा शायद, ठीक है। इसके अंदर ना क्या है कि शॉर्ट सर्किट वाली चीज आती है, शॉर्ट सर्किट वाली चीज। तो देखो क्या हो रहा है कि भाई अगर अपने पास ऐसा हो कि एक रेजिस्टेंस तो आर हो और दूसरा रेजिस्टेंस इनफाइनाइट हो, इसकी रेजिस्टेंस हो इनफाइनाइट, हम्म, तो अब पोटेंशियल डिफरेंस दोनों के अक्रॉस सेम होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो इसमें लेट से करंट I one गया और इसमें चला गया आई टू, ठीक है, और यहां से आ रहा था आई, तो हम क्या लिखेंगे, ऊपर वाले का पोटेंशियल डिफरेंस कितना, I one are one, नीचे वाले का I two R two, hmm, I two R two. अब are to की वैल्यू कितनी है, इनफाइनाइट है, are to की वैल्यू इनफाइनाइट है, आई टू कुछ भी हो सकता है, आई टू कुछ भी हो सकता है, तो ये प्रोडक्ट भी क्या होना चाहिए, इनफाइनाइट होना चाहिए। बट are one तो इनफाइनाइट नहीं है, R one is not infinite, तो क्या पता लगा अपने को I one infinite होगा, फिर तो इनफाइनाइट करंट में तो रेजिस्टेंस सड़ जाएगा। सो, ये तो पॉसिबिलिटी नहीं है। तो पॉसिबिलिटी है क्या यहाँ पे, क्या है पॉसिबिलिटी कि भाई अगर आई टू की वैल्यू, आई टू की वैल्यू टेंडिंग टू जीरो हो, हम्म, टेंडिंग टू जीरो हो, तो ये प्रोडक्ट, ये प्रोडक्ट एक सिंपल नंबर आ जाएगा कोई, ठीक है, एक सिंपल नंबर आएगा। जैसे, अ, जैसे मैं बोल लूं कि भाई, अ, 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 P by X into X where X tending to infinity, ठीक है, तो ये वैल्यू क्या बन गई, ये वैल्यू कितनी है, इनफाइनाइट। तो दूसरी वैल्यू, दूसरी वैल्यू वन बाई इनफाइनाइट है, ठीक है, वन बाई नाइट इनफाइनाइट मतलब ये वैल्यू लगभग कितनी है, जीरो, और इनका प्रोडक्ट कितना है, पी, प्रोडक्ट कितना है, पी। तो यहां पे क्या काम की बात आई कि अगर रेजिस्टेंस इनफाइनाइट हो जाए, ठीक है, चलो ऐसे डायरेक्ट लिखता हूं, अभी डायरेक्ट बताता हूं, ये मैथमेटिक्स है थोड़ा सा, अगर तुम, अ, मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो तो तुम्हें समझ आ जाएगा ऐसे ही, ठीक है, अगर नहीं समझ आया तो मैं फिजिक्स के तरीके से बताता हूँ इसको सिंपल। Are to की वैल्यू इनफाइनाइट है। देखो इनफाइनाइट का क्या मतलब है, इनफाइनाइट का मतलब ये भी हम बोल सकते हैं कि यहां से तार ही टूटी हुई है, तार अगर टूट जाएगी तो यहां पे करंट फ्लो कर ही नहीं सकता, कर ही नहीं सकता, तो हम सीधा क्या बोलेंगे कि आई टू जो है वो जीरो होगा, आई टू क्या होगा, जीरो होगा। तो I current यहां से आया और I one यहां चला गया, तो I one must be equal to I, तो अगर दो रेजिस्टेंस ऐसे Parallel में लगे हैं, एक तो फाइनाइट वैल्यू है और एक इनफाइनाइट वैल्यू है, तो इनफाइनाइट वैल्यू से करंट जाएगा ही नहीं, करंट जाएगा ही नहीं। आ, दूसरा हम इसका पोटेंशियल डिफरेंस कर सकते हैं, सेम पोटेंशियल डिफरेंस आ, किया तो अभी चलो छोड़ो, ठीक है। अभी यहाँ से अपने को क्लियर हो रहा है कि भाई are to अगर इनफाइनाइट हुआ तो उसमें करंट बिल्कुल नहीं जाएगा। इसको प्रैक्टिकली हमने कैसे समझा था, एक तो मान लो पाइप इतना सा है, ठीक है, और इसके Parallel में एक पाइप जीरो डायमेंशन का, बिल्कुल बिल्कुल जीरो डायमेंशन का है, बिल्कुल जीरो डायमेंशन का है, तो उसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे अगर बच्चे हैं बहुत सारे, उनको उस तरफ जाना हो, उस तरफ जाना हो तो क्या करेंगे, सारे बच्चे इसी में से जाएंगे, ये भी इसी में से, ये भी इसी में से, ये भी इसी में से, इसमें से no child will go, simple है, इसमें से कोई भी बच्चा नहीं जाएगा क्योंकि इसका रेजिस्टेंस कितना है, इनफाइनाइट। ये इनफाइनाइट रेजिस्टेंस का मतलब करंट को बिल्कुल ही रोक देना, बिल्कुल ही रोक देना, तो ये करंट को बिल्कुल ही रोक देगा, तो सारा ही करंट ऊपर से जाएगा, सिंपल बात है। आ, इसमें दूसरी बात एक और है, इसको नोट करो बस, ठीक है, मिटाता हूं। तो देखो इसमें ये दो केस अपने पास बन सकते हैं कि भाई एक रेजिस्टेंस आर है, उसके Parallel में एक इनफाइनाइट रेजिस्टेंस लगा हुआ है, दूसरा रेजिस्टेंस आर है, उसके Parallel में जीरो रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो दोनों में क्या क्या होगा? अब यहां तो क्या होगा कि I current अगर आया तो सारा का सारा करंट ऊपर वाले रेजिस्टेंस से पास कर जाएगा, नीचे वाले रेजिस्टेंस में करंट जीरो पास करेगा क्योंकि रेजिस्टेंस इनफाइनाइट है, ये करंट को जाने ही नहीं देगा। दूसरा केस देखो, दूसरा केस इंटरेस्टिंग है। दूसरा केस क्या है कि एक रेजिस्टेंस तो आर है और दूसरा जीरो रेजिस्टेंस है, तो अब अगर करंट आएगा तो कहां से पास करेगा, क्या एक से पास करेगा या दोनों से पास करेगा? तो देखो भाई यहां से अगर इसमें अब I current आया है तो अब करंट को दो रास्ते दिख रहे हैं यहां पहुंचने के, एक, एक में थोड़ी सी अड़चन है और दूसरे में अड़चन ही नहीं है, ठीक है, अड़चन ही नहीं है, तो सारा का सारा करंट जहां पे बिल्कुल भी अड़चन नहीं है वहीं से क्रॉस कर जाएगा और आगे निकल जाएगा, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा कि सारा का सारा करंट यहीं से पास हो जाएगा और ऊपर की तरफ करंट क्या है, जीरो ही रहेगा। अब इसको भी प्रूव कर सकते हैं हम थोड़ा सा मैथमेटिकली। अब भाई जो यहां से यहां पे, यहां से यहां पे नीचे का पोटेंशियल डिफरेंस, नीचे अगर पोटेंशियल डिफरेंस लिखें तो I into are लिखेंगे अपन, ठीक है, I one बोल देते हैं इसको, I one की वैल्यू क्या आ गई, आई ही आ गई, और दूसरा ऊपर आई टू इंटू are, ठीक है, आर वन are to.
उल्टा बोल दिया मैंने, ठीक है। तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस क्या लिखेंगे आप, आई टू are to, ठीक है। अब आर वन की वैल्यू कितनी है, जीरो, आर वन की वैल्यू जीरो है, तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या बन गया, जीरो बन गया। तो ऊपर भी पोटेंशियल डिफरेंस कितना बनना चाहिए, जीरो ही बनना चाहिए। तो ये वैल्यू भी क्या होनी चाहिए, जीरो। अब are to जो है वो तो नॉन जीरो वैल्यू है, नॉन जीरो है, तो आई टू ही क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, आई टू ही जीरो होना चाहिए। तो जहां पे रेजिस्टेंस बिल्कुल भी नहीं है, अगर बाई चांस ऐसा पाथ मिल गया कि रेजिस्टेंस ही नहीं है, तो सारा ही करंट वहां से पास करेगा। अगर हाँ, और दूसरा केस क्या है कि अगर दो रास्ते हों जिसमें रेजिस्टेंस एक में आर है एक में इनफाइनाइट है, तो सारा ही करंट कहां से पास करेगा, ऊपर वाले पाथ से पास करेगा, ऊपर वाले पाथ से पास करेगा जिसमें रेजिस्टेंस है। यहां तो इनफाइनाइट है, यहां से कोई करंट पास नहीं करेगा, ठीक है। अच्छा, इसी को हम, इसको हम बोलते हैं short circuit. Short circuit, short circuit का मतलब सर्किट छोटा हो जाना। छोटा हो जाने का क्या मतलब है, रेजिस्टेंस जीरो हो जाना, रेजिस्टेंस जीरो हो जाना। अब कोई बोले कि इस पूरे कॉम्बिनेशन की रेजिस्टेंस कितनी है, इसका आर नेट क्या लिखेंगे अपन, आर वन are to और R one plus R two. So R one R two over R one plus R two, R two कितना है, आर वन कितना है, zero. So R one zero, इसको जीरो पुट करो तो जीरो ओवर are to बच गया, तो जीरो ही आ गया। मतलब कि अगर कोई रेजिस्टेंस are था, उसके Parallel में एक जीरो रेजिस्टेंस की वायर लगा दो, अगर उसके Parallel में जीरो रेजिस्टेंस की वायर लगा दो, तो पूरे कॉम्बिनेशन का आर नेट ही कितना बन गया, जीरो बन गया। सर्किट छोटी हो गई, इसको हम शॉर्ट सर्किट बोलते हैं। मतलब और क्या बात सोच सकते हैं इसमें, अगर एक बल्ब यहां लगा हुआ है, एक यहां बल्ब लगा हुआ है अपना आर रेजिस्टेंस का बल्ब है, अभी ये जल रहा है, किसी बैटरी के अक्रॉस लगा हुआ है, अभी जल रहा है। आ, अब हम अगर ऐसा कर दें कि इसको, इसके तार यहां से यहां डायरेक्ट अटैच कर दे, एक वायर को ऐसे अटैच कर दे, तो क्या होगा कि जो करंट पहले बल्ब के थ्रू पास कर रहा था वो सारा का सारा करंट यहां से पास करेगा, बल्ब में करंट जाएगा ही नहीं, तो बल्ब जलेगा ही नहीं। बल्ब फ्यूज हो जाएगा क्या, बल्ब फ्यूज हो जाएगा क्या, ठीक है, will bulb fuse, सवाल ये है, ठीक है। अब देखो, जब भी शॉर्ट सर्किट होता है तो अपने को एक आवाज़ सुनती है, बहुत बार पटाखा होता है, पर ऐसा जरूरी नहीं है कि हर बार ही पटाखा हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हर एक शॉर्ट सर्किट अपने को पटाखे की आवाज़ दे, पर पटाखा किस टाइम, किस टाइम और कब बजेगा उसको देखो ध्यान से कि भाई अब अगर मैं ऐसा कर दूं कि एक बैटरी ली, एक बैटरी ली हमने, उस पर एक यहाँ पे बल्ब जोड़ दिया, एक ही बैटरी है, एक ही बल्ब है, एक ही रेजिस्टेंस है, और इसको डायरेक्ट ऐसे कनेक्ट कर दिया।
अब एक वायर को डायरेक्टली यहाँ से यहाँ जोड़ दिया, डायरेक्टली यहाँ से यहाँ जोड़ दिया, ठीक है। अब यहाँ पे वी वोल्टेज है, इसकी रेजिस्टेंस तो आर थी और इसकी रेजिस्टेंस कितनी होगी, जीरो। तो अब इस कॉम्बिनेशन का आर नेट कितना बन गया, आर नेट अभी ऊपर लिखा जीरो बन गया। तो करंट कितना होना चाहिए सर्किट में, V by R net, V तो वी है और आर नेट कितना, आर नेट कितना भाई जीरो, तो करंट कितना बन गया, इनफाइनाइट। तो अगर करंट इनफाइनाइट बन गया तो पटाखा हो जाएगा। इनफाइनाइट करंट का मतलब इनफाइनाइट हीट प्रोड्यूस होना, अगर इनफाइनाइट हीट प्रोड्यूस हुई तो तार जल जाएगा, ठीक है। तो अब इसमें देखना है क्या बल्ब फ्यूज होगा या नहीं होगा, वो तुम्हें ही सोचना है, अगली क्लास में बताऊंगा मैं। अब किस केस में शॉर्ट सर्किट होगा पर पटाखा होना जरूरी नहीं है, ऐसे केस भी पॉसिबल है, शॉर्ट सर्किट होगा बट पटाखा होना जरूरी नहीं है। देखो एक वी वोल्ट की बैटरी है, इससे हमने दो रेजिस्टेंस जोड़ दिए, एक आर वन एक are to, मतलब बल्ब है दोनों ही, रेजिस्टेंस क्या है, बल्ब है। अब यहाँ पे पहले वी वोल्ट की बैटरी है, तो अगर ये कॉम्बिनेशन था तो करंट कितना चल रहा था, V over R one plus R two चल रहा था, है ना। आर नेट कितना होगा, R one plus R two, and V volt की बैटरी है, तो ये करंट फ्लो कर रहा था यहाँ पे, ये करंट इतना फ्लो कर रहा था। अब अगर मैं ऐसा कर दूं कि आर वन को ऐसे शॉर्ट कर दूं, आर वन को हमने ऐसे शॉर्ट कर दिया, तो अब क्या होगा, अब देखो यहां से करंट आएगा, करंट को ऐसे दो पास दिखे, दो पाथ दिखे, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला, तो सारा करंट यहां से पास करेगा और फिर यहां से करंट ऐसे आगे आ जाएगा। अब ऐसा अगर केस हुआ तो करंट की वैल्यू हम लिख सकते हैं, ठीक है। इस करंट को हम I one बोल देते हैं जब हमने इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है। ये क्या है, विदाउट शॉर्टिंग, जब तक शॉर्ट नहीं किया था, इसको हम शॉर्टिंग भी बोलते हैं, शॉर्ट करना किसी चीज को। आ, मतलब इसमें हम ऐसा ही बोल सकते हैं कि हमने आर वन को शॉर्ट कर दिया, कि आर वन की रेजिस्टेंस काम ही नहीं आ रही, तो आर वन की तो काम नहीं आ रही, आ, आ, तो इस रजिस्ट ये आर नेट क्या बन गया, ये जीरो बन गया। अब ये जीरो रेजिस्टेंस है और इसके series में are to है, इसके series में are to है, तो नेट आर नेट जो अभी आर नेट टोटल बनेगा वो क्या बनेगा, are to ही बनेगा। या फिर हम क्रिचॉफ लॉ भी अप्लाई कर सकते हैं। क्रिचॉफ लॉ अप्लाई करेंगे तो यहाँ से चलो, इसमें कितना करंट है, प्लस माइनस I one है, इसमें करंट, इसमें I one है, so I one into R लिखेंगे, साइन प्लस लगाएंगे, इसका माइनस साइन आएगा, minus V is equal to zero, simple. तो I one की वैल्यू क्या आ गई, we over are to. तो करंट की फाइनाइट वैल्यू है एक, करंट की एक फाइनाइट वैल्यू है, तो क्या पता कि यहां पे पटाखा ना ही हो, है ना। करंट इनफाइनाइट तो नहीं हुआ ना, इनफाइनाइट हुआ तो एकदम से हीट प्रोड्यूस हुई। हाँ, इस केस में भी हो सकता है पटाखा। मान लो ये रेजिस्टेंस जो है, ठीक है, इसमें मैक्सिमम करंट, इसका जो मैक्सिमम करंट इससे पास कर सकता है वो लेट से यही था, V over R one plus R two था, हमने एक बार मान लिया कि इसमें जो I max था ये ये था। I max का मतलब कि इससे ज्यादा करंट अगर इससे पास करेगा तो ये जल जाएगा। हम्म। अब जैसे ही ये करंट होगा, ये करंट तो ज्यादा हो गया इससे, क्योंकि I one is greater than I, है ना, इसके डिनोमिनेटर छोटा है, उसका डिनोमिनेटर बड़ा है। तो अब इस केस में क्या हुआ कि करंट बढ़ गया और इसमें पहले ही कितना करंट था, मैक्सिमम करंट था, तो मैक्सिमम से अगर ज्यादा हो गया तो क्या हो जाएगा, जल जाएगा, रेजिस्टेंस जल जाएगा। तो यहां पर भी हो सकता है, बट क्या पता ना हो, और इस केस में जरूर से पटाखा होगा, ठीक है। और बल्ब कौन से केस में कौन सा बल्ब फ्यूज हो सकता है ये सोचना है, ये सोचना है, ठीक है। इसके दो केस बनाए हैं हमने, एक में I max हो या I max ना हो, दोनों चीज सोचनी है, और इसमें क्या होगा ये भी सोचना है। सिंपल, तो जस्ट नोट, आगे देखते हैं। देखो भाई एक सवाल करते हैं आप किरचॉफ लॉ पे, इसके बाद हम बाद में सवाल करेंगे और ज़्यादा, क्योंकि अभी आर नेट लिखने के सवाल आने वाले हैं अपने बाद, क्योंकि आर नेट का हमने अभी डेरिवेशन किया है, इसके बाद हम आर नेट के सवाल करेंगे, फिर हम बहुत सारे सवाल किरचॉफ लॉ पे करेंगे। तो एक सवाल अभी मैं करके दिखा रहा हूँ कि कैसे करने हैं सवाल। अपने को इसमें करंट निकालना है, find current in all resistances, सभी रेजिस्टेंस में करंट लिखना है। तो बैटरी दे रखी है, रेजिस्टेंस दे रखे हैं, तो क्या करो, सबसे पहले बैटरी का positive terminal, negative terminal, battery के पॉजिटिव टर्मिनल से I current flow करा दो। ये लो कितना I current यहां से फ्लो कर दिया। अब ये, ये, ये से एक ही तार चलती रही, यहां पे आके जंक्शन आ गया, यहां पे आके जैसे ही जंक्शन आया तो करंट बट जाएगा, बट जाएगा करंट। तो नीचे की तरफ हमने मान लिया I one current चला गया और ऊपर की तरफ कितना बचा भाई, आई आया, I one इस तरफ चला गया तो ऊपर आई माइनस I one ऊपर चला गया, फिर ऊपर से आई माइनस I one आ रहा है और यहाँ पे I one आ रहा है, तो इस जंक्शन पे I minus I one plus I one कितना बन गया, आई बन गया। तो I current वापस आया और बैटरी में आ गया। तो बैटरी जितना करंट चला उतना करंट बैटरी के पास वापस आ गया, इसका मतलब अपना जंक्शन लॉ सही है। इसके बाद क्या अप्लाई करना है, voltage law, sum of all potential differences. और पोटेंशियल डिफरेंस लिखने कैसे हैं, या तो पहला साइन उठाओ या दूसरा साइन उठाओ। तो साइन, साइन तो लगाए नहीं, तो दूसरा काम है क्या, साइन लगाना। दूसरा काम क्या है, साइन लगाना। तीसरा काम इक्वेशन बनाना यूजिंग वोल्टेज लॉ। तो साइन कैसे लगाने हैं, साइन बड़े सिंपल है, current always flow from high potential to low, high potential to low, high potential to low, बन गए सबके साइन आ गए। अब यहाँ पे लूप कितनी दिख रही है, ध्यान से देखनी है, एक छोटी सी, ये, ये नीचे से जाएंगे यहाँ पे, मतलब नीचे वाले रेजिस्टेंस से गए तो ये एक लूप ये बन गई। एक क्या बन सकते हैं, यहाँ पे आए और फिर ऊपर से जाके फिर यहाँ पे, ऊपर वाला रेजिस्टेंस है और नीचे की तरफ, तो तीन लूप बन सकती है। लूप तीन बन सकती है, बनानी कितनी पड़ेगी, एक कम बनानी पड़ेगी, काम उसी से हो जाए, क्योंकि वेरिएबल देखो कितने हैं। हमने वेरिएबल क्या लिया, एक तो आई वेरिएबल लिया, एक I one, दो ही वेरिएबल है, तो दो इक्वेशन दो वेरिएबल, सिंपल, तो दो इक्वेशन चाहिए। तो अब एक इक्वेशन आप यहाँ पे अप्लाई ऐसे कर देंगे, एक इक्वेशन यहाँ अप्लाई कर देंगे, ठीक है। मर्जी है तुम्हारी, कोई भी लूप ले सकते हो, कोई गलत नहीं होगा, सब ठीक रहेगा। तो नीचे वाली लूप में घूम के आए आप, तो पहले ये आया अपने पास, करंट कितना है इसमें, आई है, रेजिस्टेंस है फाइव, अगला साइन प्लस लगाना था, अगला प्लस ही साइन है, करंट कितना है I one, resistance है टेन, अगले आगे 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 आए minus ten equal to zero, सारे पोटेंशियल डिफरेंस लिख दिए इक्वल टू जीरो, ठीक है। एक इक्वेशन आ गई अपने पास। दूसरी इक्वेशन यहाँ पे घूमो, यहाँ पे अगर घूमेंगे हम तो पहले आ, ऐसे चले, साइन दिखा प्लस, तो प्लस साइन लगाया, करंट कितना है आई माइनस I one है और रेजिस्टेंस है ten ohm, I into R is potential difference. फिर ऐसे वापस घूमेंगे, वापस घूमेंगे तो साइन अपने को पहले ना नेगेटिव दिखा है, नेगेटिव में करंट है I one और रेजिस्टेंस है टेन, इक्वल टू, खत्म हो गए, खत्म हो गए, इक्वल टू जीरो। तो दो इक्वेशन दो वेरिएबल, जस्ट इनको सॉल्व करते हैं। इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करें तो आएगा ten I minus ten I one minus ten I one is equal to zero, ठीक है। तो ten I minus twenty I one is equal to zero, तो I one is equal to two I two. एक इक्वेशन ये सॉल्व करके ऐसे बन गया। अब इसमें ये पुट कर दो, यही वैल्यू पुट कर दो, I one I to की वैल्यू, I one की जगह टू आई टू हम पुट कर सकते हैं, आई की जगह, सॉरी ये I one है, मतलब ये थोड़ा सा कंफ्यूजन, मैंने जल्दी जल्दी में कुछ लिख दिया। सो आई की जगह टू आई टू लिख सकते हैं। So two into I two into five plus, sorry I one मतलब I one, ten I one minus ten is equal to zero, ये क्या बन गया twenty I one is equal to ten, twenty I one is equal to ten, तो I one is equal to one by two, and I कितना है, I is two into I one, so ये कितना बन गया two into one by two that is one. So I की वैल्यू आ गई, I one की वैल्यू आ गई। अब हम करंट लिख सकते हैं। सो पाँच ओम का जो रेजिस्टेंस है उसमें करंट कितना आ गया, पाँच ओम वाले में तो आई है, आई मतलब वन एम्पियर करंट आ गया। दूसरा इसमें, इसमें कितना वन बाई टू एम्पियर, तो जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। इस वाले में भी जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। तो अपने सारे करंट लिखे गए। अच्छा, इसके बाद कोई भी ये भी पूछ सकता है कि find potential difference across any resistance, किसी भी एक के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस पूछ सकते हैं, तो उसको कैसे निकाल लेंगे? बहुत सिंपल है, I R तो है, तो पहले पांच वाले के across potential difference across five ohm क्या बनेगा, आ, क्या बनेगा भाई, आई इंटू आर, आई कितना one into five that is five volt, वोल्टेज अक्रॉस 10 ओम ऊपर वाले में, ऊपर वाले में current one by two and resistance 10, 5 volt. नीचे वाले में, नीचे वाले में करंट one by two resistance 10, फिर से 5 वोल्ट। तो हम पोटेंशियल डिफरेंस भी लिख सकते हैं और करंट भी लिख सकते हैं यूजिंग Krichoffs Law. बात सिंपल। सो पढ़ते रहो। Krichoffs Law पे हम कुछ सवाल करेंगे, पहले हम आर नेट के सवाल करेंगे बहुत सारे, तो अगली क्लास में हम आर नेट निकालना सीखेंगे यूजिंग Parallel series combination, और उसमें कई सारी चीज़ें होंगी। तो तब तक के लिए एंजॉय, बाय बाय, thanks.